Madhya Pradesh के बड़वानी में अपर कलेक्टर के पोस्ट से ट्रांसफर होकर राज्य शिक्षा केंद्र भेजे गए I A S Lokesh Kumar Jangid की चैट लीक होने और तीस सेकंड्स का ऑडियो सामने आने के बाद Madhya Pradesh की राजनीति गर्मा गई है।
Athwik को ब्लड कैंसर है। उसके माँ बाप उसके इलाज कराने में असमर्थ हैं। इन्हें आपकी एक छोटी सी मदद की ज़रूरत है। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएं और Athwik की उम्मीद बने।
इस मामले को लेकर शिवराज सरकार ने लोकेश को नोटिस भेज दिया। पूरा मामला क्या है, आपको बताते हैं। आरोप है कि आई ए एस अधिकारियों के एक ग्रुप में लोकेश ने बड़वानी के डी एम और Madhya Pradesh के अधिकारियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक लोकेश ने बड़वानी के कलेक्टर शिवराज सिंह वर्मा को लेकर कहा है कि वह पैसा नहीं खा पा रहे थे तो उन्होंने मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan के कान भर दिए। वे दोनों किरार समुदाय से ही आते हैं। कलेक्टर की पत्नी किरार महासभा की सेक्रेटरी हैं और सी एम की पत्नी अध्यक्ष। चैट में लोकेश ने लिखा कि रिटायर होने के बाद वो एक किताब लिखेंगे। उस किताब में वह सभी तथ्य लिखेंगे क्योंकि अभी उनके हाथ बंधे हुए हैं। वहीं जिस ऑडियो लीक की बात की जा रही है, उस ऑडियो में लोकेश ट्रांसफर को लेकर सामान्य प्रशासन विभाग के अधिकारी के साथ अपनी नाराजगी जता रहे हैं। इसी ऑडियो को शेयर करने को लेकर उन्हें कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। इस मामले को लेकर विपक्षी दल कांग्रेस ने शिवराज सरकार पर निशाना साधा है। Madhya Pradesh कांग्रेस की ओर से ट्वीट किया गया है, Madhya Pradesh में विधायक खरीदकर बनी सरकार ने प्रदेश के प्रशासनिक तंत्र को निरंकुश और लाचार बना दिया है। शिवराज जी आरोपों की जांच कराएंगे, आरोपी को दबाकर आरोप छिपाएंगे। कांग्रेस प्रवक्ता नरेंद्र सलूजा ने मामले को लेकर ट्वीट करते हुए लिखा, प्रदेश के I A S Lokesh Jangid का बड़वानी में कोरोना में काम आने वाले उपकरणों की खरीदी में भ्रष्टाचार की पोल खोलने के कारण तबादला किए जाने का मामला सामने आ रहा है। वहीं उनकी वायरल चैट में किरार महासभा का जिस तरह से जिक्र किया गया है वो बेहद चौंकाने वाला है। उन्होंने आगे लिखा, एक ईमानदार अफसर ने प्रदेश छोड़ने का मन बना लिया है। मुख्यमंत्री व जिम्मेदारों को सामने आकर उनके तबादले का कारण व इस वायरल चैट पर सारी स्थिति स्पष्ट करनी चाहिए। प्रदेश में इस कोरोना महामारी में भी पदों की बोली, भ्रष्टाचार का खेल, संरक्षण व तबादला उद्योग चालू है। जानते हैं इस मामले में सरकार का क्या कहना है। Madhya Pradesh सरकार में मंत्री विश्वास सारंग ने मामले को लेकर आज तक से बात की है। उन्होंने कहा है कि आई ए एस अधिकारी किसी भी पद पर बैठे हों, उन्हें अनुशासनहीनता करने का अधिकार नहीं है। अपने सीनियर अधिकारी के बारे में इस तरह की टिप्पणी, वो भी ग्रुप में, सार्वजनिक तौर पर ये एक अपराध है, इसे बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। शासन ने अधिकारी को नोटिस जारी किया है, उसमें अपनी सारी बातें स्पष्ट करनी होंगी। हम सब जानते हैं कि ट्रांसफर एक रूटीन प्रक्रिया है, इसे सभी अधिकारियों को गुजरना पड़ता है। ट्रांसफर को पूर्वाग्रह से ग्रसित होकर नहीं देखना चाहिए। मामले को लेकर लोकेश क्या कह रहे हैं ये भी जानते हैं। लोकेश ने वायरल हुए तीस सेकंड्स के ऑडियो को लेकर हिंदुस्तान टाइम्स से बातचीत की। उन्होंने बताया कि इकतीस मई को मेरा ट्रांसफर किया गया।
एकाएक ट्रांसफर किए जाने को लेकर मुझसे कई दोस्तों ने सवाल पूछे तो मैंने पर्सनल चैट पर अपने चार आई ए एस दोस्तों के साथ ऑडियो शेयर किया। सरकारी आदेश होने के बाद और वेबसाइट पर अपडेट किए जाने के बाद मैंने भरोसे से और पर्सनल कैपेसिटी में ऑडियो शेयर किया था। मैंने उनसे ऑडियो इसलिए शेयर की क्योंकि मुझे खुद सरकार की ओर से कारण नहीं बताया गया था। मैंने इसे किसी ग्रुप पर नहीं शेयर किया। लोकेश ने आगे कहा है कि उन्होंने नियमों का उल्लंघन नहीं किया है क्योंकि जानकारी ना तो व्यक्तिगत थी और ना ही गोपनीय। उन्होंने जी ए डी के प्रमुख सचिव की निजता के उल्लंघन से भी इनकार किया है। लोकेश का कहना है कि ऑडियो इकतीस मई का है और मुझे सत्रह दिनों के बाद सोलह जून को नोटिस भेजा गया है। मैं अपने वक्त से नोटिस का जवाब दूंगा। मामले को लेकर जी A D principal secretary Deepti Gaur Mukherjee ने कहा कि लोकेश ने उनकी निजता का उल्लंघन किया है। उन्हें सात दिनों में जवाब देने को कहा गया है। मामला मेरे साथ उनकी बातचीत का है। मेरा काम उन्हें सिर्फ ये बताना था कि उनका ट्रांसफर कर दिया गया है, लेकिन उन्होंने बातचीत को रिकॉर्ड कर लिया, जो कि एक सरकारी अधिकारी की बेजा हरकत है। Lokesh Jangid का साल दो हज़ार सोलह से दो हज़ार इक्कीस के बीच अब तक आठ दफा ट्रांसफर किया जा चुका है। लोकेश अब तक S D M Vijaypur, S D M Shahdol, अपर सचिव राजस्व, उप सचिव नगरीय प्रशासन, सी ई ओ जिला पंचायत हरदा, अपर कलेक्टर गुना, अपर मिशन संचालक राज्य शिक्षा केंद्र, अपर कलेक्टर बड़वानी रह चुके हैं। बड़वानी से बयालीस दिनों में उनका ट्रांसफर कर दिया गया था। मौजूदा वक्त में लोकेश अपर मिशन संचालक राज्य शिक्षा केंद्र हैं। दैनिक भास्कर ने सूत्रों के हवाले से लिखा है कि लोकेश के बड़वानी से हटाने की प्रशासनिक वजह बताई गई, लेकिन इसके पीछे की एक और कहानी सामने आ रही है। रिपोर्ट के मुताबिक लोकेश ने कोरोना की दूसरी लहर में ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर की खरीद में हुए भ्रष्टाचार को उजागर किया था। उन्हें जब बड़वानी में पदस्थ किया गया था, उस वक्त उन्हें जिले का कोविड प्रभारी बनाया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक बड़वानी के अधिकारी बताते हैं कि अप्रैल और मई में लोकेश अपने ऑफिस में नहीं के बराबर बैठे, वे हमेशा फील्ड में रहते थे। कोरोना की पहली लहर में बड़वानी में बहुत तेजी से संक्रमण फैला, लेकिन दूसरी लहर में उनकी रणनीति और मेहनत के कारण जिले में कोरोना के कम मामले आए। दैनिक भास्कर की रिपोर्ट के मुताबिक बड़वानी में कोरोना महामारी में उपकरणों की खरीदी में भारी हेरफेर हुआ था। उनतालीस हजार के ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर साठ हजार रुपए में खरीदे गए थे। इसके साथ ही अन्य उपकरणों को खरीदने में भी करोड़ों का भ्रष्टाचार हुआ था। लोकेश ने ऑफिस ज्वाइन करते ही भ्रष्टाचारियों पर लगाम लगा दी थी। लोकेश की कार्यप्रणाली स्थानीय अधिकारियों को रास नहीं आई और इसके बाद उन्हें जल्द ही हटवा दिया गया। जानते हैं महाराष्ट्र क्यों जाना चाहते हैं लोकेश? लोकेश ने ग्यारह जून को डी ओ पी टी को चिट्ठी लिख गृह राज्य महाराष्ट्र में तीन साल के लिए इंटर कैडर डेपुटेशन पर जाने की गुजारिश की है। उन्होंने चिट्ठी में लिखा कि सात साल की उम्र में पिता का निधन हो गया था। अब परिवार में टाइप टू डायबिटीज से पीड़ित करीब सतासी साल के दादाजी हैं। उनकी सत्तावन वर्षीय मां है। परिवार को उनकी जरूरत है, इसलिए उन्हें तीन साल के लिए महाराष्ट्र इंटर कैडर डेपुटेशन पर जाने की इजाजत दी जाए। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी आदित्य ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।